संभल में राजनीतिक पारा उस वक्त चढ़ गया जब टिकट परिवर्तन को लेकर बीजेपी पार्टी के पदाधिकारियों सहित पाँच सौ कार्यकर्ताओं ने इस्तीफा दे दिया। दरअसल चंदौसी विधानसभा से बीजेपी ने माध्यमिक शिक्षा राज्य मंत्री गुलाबो देवी को अपना प्रत्याशी घोषित कर चुनावी मैदान में उतारा है। आपको बता दें, गुलाबो देवी लगभग तैंतीस सालों से बीजेपी पार्टी में है और उनको बीजेपी पार्टी ने इस बार आठवीं बार चंदौसी विधानसभा से चुनाव लड़ने के लिए उतारा है। इसे लेकर पार्टी के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं में भारी रोष है, जिसके बाद पार्टी के कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों ने बहजोई ब्लॉक क्षेत्र में गुलाबो देवी पर आरोप लगाते हुए कहा कि जब वह विधायक बन जाती हैं तो वह क्षेत्र का कोई विकास नहीं कराती हैं और उनके यहाँ भूमाफिया, दलाल, राशन कोटा डीलर, खनन माफियाओं की सुनवाई होती है, लेकिन किसी गरीब की कोई सुनवाई नहीं होती है। इसलिए बीजेपी के चार मंडलों के अध्यक्षों और सात मोर्चे सहित अभी तक पाँच सौ से ज्यादा इस्तीफे आ चुके हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि बीजेपी के सभी पदाधिकारी और कार्यकर्ता टिकट परिवर्तन करना चाहते हैं। अगर बीजेपी ने प्रत्याशी परिवर्तन नहीं किया तो हम सभी प्रदेश और राष्ट्रीय कार्यालय पर धरना देंगे।
लोगों में रोष की भावना इसलिए है क्योंकि यहाँ पर टिकट जो ऐसे व्यक्ति का हुआ है जिनके पति माफिया गर्दी करते हैं, भ्रष्टाचार करते हैं, लोगों में खौफ है, डर है और जबरन जमीनों पर कब्जा करते हैं। वो एक सही, वो अपने एक
हम्म।
अपनी आस्था जताती हैं कि मैं एक बहुत ईमानदार हूं, लेकिन
किसके खिलाफ किसके खिलाफ कर रहे हैं आप?
माननीय मंत्री गुलाब देव जी जिनका पुनः भारतीय जनता पार्टी से प्रत्याशी बना गया है, उनका हम विरोध कर रहे हैं। हमारे मंडल के और जो चार मंडल हैं चंदौसी विधानसभा में पांच मंडल हैं, उनमें से चार मंडल के यहाँ कार्यकर्ता और चारों मंडल के मंडल अध्यक्ष यहाँ उपस्थित हैं और लगभग अब तक हमने पाँच सौ पदाधिकारियों से, कार्यकर्ताओं से इस्तीफा इकट्ठे कर लिए हैं। उन्होंने हमें अपने इस्तीफा सौंप दिए हैं। हम उन इस्तीफों को लेकर जिला अध्यक्ष जी के पास अभी जाएंगे। अभी हमारी बात हुई है कि वो एक एक घंटे में हमसे मिलने वाले हैं।
अच्छा, तो ये इस्तीफे जो आए हैं ये क्यों आए हैं और आप आगे आप क्या चाह रहे हैं?
आगे हम अगर परिवर्तन होता है,
किस चीज़ का परिवर्तन चाह रहे हैं?
टिकट का परिवर्तन होता है तो सभी कार्यकर्ता चुनाव लड़ाएंगे, अन्यथा सभी कार्यकर्ता, क्योंकि पार्टी के वफादार सिपाही हैं, निस्वार्थ भावना से काम करते हैं, सभी कार्यकर्ता अगर टिकट में परिवर्तन नहीं हुआ तो सभी कार्यकर्ता अपने घर बैठ जाएंगे और कोई भी चुनाव लड़ाने को तैयार नहीं होगा।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी, हमारी पार्टी ने जो प्रत्याशी यहाँ पे बनाई है उन्हीं को लेकर हमारा रोष है, क्योंकि वो लगातार कई बार से प्रत्याशी चुनी जा रही हैं। ना तो कार्यकर्ताओं की सुनवाई होती है, ना किसी पार्टी पदाधिकारी की सुनवाई होती है, ना गरीब की सुनवाई होती है। उनके यहाँ सुनवाई होती है दलालों की, उनके यहाँ सुनवाई होती है भ्रष्टाचारियों की, उनके यहाँ सुनवाई होती है खनन माफियाओं की, उनके यहाँ सुनवाई होती है राशन कोटा डीलरों की। उनके यहाँ किसी कार्यकर्ता की सुनवाई नहीं होती। उन्हें अपने परिवार और अपने के लिए करना है, किसी पार्टी पदाधिकारी के बारे में कोई विचार नहीं करती है वे। और हमारे पार्टी के चार मंडलों से पा, पांच मंडल हैं, चार मंडलों से इस्तीफा आ रहे हैं, पांचवें मंडल से भी इस्तीफा आ रहे हैं। चारों मंडल अध्यक्ष इस्तीफा दे चुके हैं, मोर्चों के अध्यक्ष दे चुके हैं, सात मोर्चे हैं, प्रकल्प हैं, प्रकल्प विभाग हैं, प्रकोष्ठ हैं, सभी इस्तीफा दे रहे हैं। सेक्टर संयोजक इस्तीफा दे रहे हैं, बूथ अध्यक्ष इस्तीफा दे रहे हैं। लगभग हजारों इस्तीफा कार्यकर्ता दे चुका है और अब तक करीबन पाँच सौ प्लस इस्तीफा हो चुके हैं। शाम तक हजारों इस्तीफा कार्यकर्ता दे चुके होंगे। हम हम टिकट परिवर्तन चाहते हैं।
क्या चाहते हैं आप?
हम चाहते हैं हमारी पार्टी टिकट परिवर्तन कर दे। यहाँ पर हमें नहीं चाहिए ये, ये प्रत्याशी, हमें नहीं चाहिए ऐसा प्रत्याशी जो भूमि भूमि माफियाओं को संरक्षण देता हो, खनन माफियाओं को संरक्षण देता हो। कार्यकर्ता की कोई सुनवाई नहीं है। मैं सन दो हज़ार ग्यारह से पार्टी का पदाधिकारी हूँ, बूथ अध्यक्ष भी रहा हूँ, पार्टी का सेक्टर संयोजक रहा हूँ, सेक्टर प्रभारी हूँ वर्तमान में। मैंने भी त्याग पत्र दिया है और मैं पार्टी का पूर्व में जिला उपाध्यक्ष रहा हूँ युवा मोर्चा का। युवा मोर्चा पार्टी का अभिन्न अंग है। हमारी रणनीति यह है कि हम पार्टी से त्याग पत्र पद, अपने पद से त्याग पत्र देंगे और हमारे सभी कार्यकर्ता त्याग पत्र जो दे चुके हैं, कोई पद अपना त्याग पत्र वापस नहीं लेगा।
ऐसे में अगर पार्टी।
और आगे रणनीति ये रहेगी कि हमारे जो प्रत्याशी हैं, जो लगभग तीस साल से पार्टी के पदाधिकारियों की, कार्यकर्ताओं की सेवा कर रही हैं, मंजू दिलेर इतनी कर्मठ कार्यकर्ता हैं, कार्यकर्ताओं के बीच में रहती हैं। अगर पार्टी उन्हें प्रत्याशी बनाती है तो ठीक है, नहीं तो हम निर्दलीय उनसे कहेंगे पर्चा भरें और उन्हें ही जिताकर विधानसभा भेजेंगे।